देश है हमारा में देश की सबसे प्रतिष्ट तरचा 2024 कवार राम से लेकर परिवार मोधी चाहते हैं कि आप दिन पर मोबाइल पर हो जैश्री राम बोलो और भूके मरो मतलब जैश्री राम बोलने वाले भूके मरर रहे हैं हमारा ये कहना है ये भगवान राम का नाम भी लेते होंगे वासुदेव खृष्पिता अलाम भी लेते होंगे लेकिन अपना करम भी करते हैं अपना धाम भी करते हैं हिंदू-मुसल्मान के अलावा वहां के जंता कोई बात नहीं कर रही इनोंने डिवाइड किया सोसाइटी को प्रवाद में जाते हैं वो फोटर भी भुखाओं के लिए दिखाता है गुल्वाओं की फोटर है क्या जाते हैं अरब तुम मुना तो हो लेए अलि हिंदू राजंग लेकर रहता है मुसल्मान की भुखाओं की अरश्माइ नमस्कार विवोज्व नहीं हुँ अमीश देवकन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सब्टबरों से मंतकार इकराम ये देश है मारा और इस अफ़ते ये देश है मारा में बात होगी 2024 के चुनाफ की मुझे याद आता है एक होता है पैर पर कुलहरी लगना और एक होता है पैर कुलहरी पर दे मारना मोदी को हराने की हुंकार भरने वाले विपक्ष की हालत चुनाफ पास आते आते अकसर ऐसी ही हो जाती है दरसल लालू प्रसाद यादव ने एक रैली में प्रधान मंत्री के परिवार पर सवाल उठाए थे और पूछा था कि ये नरेंद्र मोदी का परिवार है कहां और अब बीजेपी ने इस मुद्दे को दोनों हातों से उठा लिया है बीजेपी ने बकाइदा एक पूरी कैमपेंड चला दी है जिसके तहट पार्टी के सभी नेता कारे करता यानि आम जन्मानूस आप भी खुद को मोदी का परिवार कहना उन्होंने शुरू कर दिया है खुद परधान मंतरी मोदी भी कशमीर से रेकर तमिलाडू तक और बंगाल से लेकर बिहार तक खुद पर हुए इस हमले के बारे में जोर शोर से बात कर रहे है परधार मंत्री कह रहे है कि उन्होंने घर मौज मस्ती के लिए नहीं बलकि देश की सेवा के लिए छोड़ा था यानि मोधी पर हुए डारेक्ट अटाक से मजबूत पब्लिक कनेक्ट बनाने की भरपूर कोशिश हो रही है दूसरी और राहुल गांदी जी है और उनके समेथ पूरा विपक्ष है जो राम और सनातन पर बद जुबानी के लिए रुक नहीं रहा है जो की बीजेबी के लिए एक बोनस पॉलिटिकल ऑपरचुनिटी साबित हो रही है इतना ही नहीं देश के ग्रह मंत्री अमिट शाने एक बार फिर डंके की चोट पे कह दिया है कि मोधी सरकार के इसी कारेकाल में CAA देश में लागू होने जा रहा है यानि आने वाले दिनों में अब फुल पॉलिटिकल आक्शन देखने को मिलेगा सवाल है क्या नरिंद मोधी के परिवार प्रहमले का नतीजा 2019 के चौकिदार चौर जैसा होगा जैसा साबित होगा और बड़ा प्रश्न ये भी है कि राम के नाम पर हिंदूों की भावनाओं के साथ खिलवार क्या वोट का जुगार कर पाएगा आज इनी तमाम मुद्दों पर होगी ये देश है हमारा में देश की सबसे प्रतिश्च तर्चा दो हजार चौबिस का वार राम से लेकर परिवार अभिनंदर आपका आज के इस कारेकर में अब कर दो करना है वाय और बेनों क्यों कि चोकी दाथ चोकी दाथ चोकी दाथ चोकी दाथ आरत माता की वो साल 2019 था जब राहूल गाधी ने इस नारे से बीजेपी और खास्तोर पर प्रधारमंत्री मोदी को घेरने की कोशिश की लेकिन बदले में देश की जनता ने पूरे विपक्ष को तहसनेस कर दिया अब एक बार फिर लोगसबा चुनाव सिर पर हैं और एक बार फिर प्रधारमंत्री मोदी पर डारेक्ट अटेक हुआ है आज कल परिवार बाद पर हमला करता है अरे तुम बताओ ना कि तुमको क्यों परिवार में कोई संतान नहीं हो तुमको हुआ बता ज्यादा संतान होने वाले लोगों को बोलता कि परिवार बाद है परिवार के लिए लोग लग है तुम्हारे पास परिवार नहीं है कोई गलत काम बात नहीं हम लोगों नहीं बोला है अब कोई डर्थ इतने वाले हम लोग नहीं है उड़ते ही अब टीवी हैसा अन करो मोधी आ गई मोधी की फोटो आ गई तो उस घर को तरित्री लग गई 2019 की ही तरह इस बार भी बीजेपी ने विपक्ष के हमले को अपने कैम्पेन का हिस्सा बना लिया है क्योंकि सवाल प्रधारमंत्री मोधी के परिवार पर उठे तो जवाब में बीजेपी के तमाम नेताओं ने खुद को मोधी का परिवार कहना शुरू कर दिया कि देश के विकांट से परिशान होकार परिवार वादी लोग मुझ पर व्यक्तिकत हमले कर रहे हैं यह लोग कह रहे हैं कि मोधी का कोई परिवार नहीं है लेकिन इने देश इनको करारा जबाब दे रहा है मोधी मुद्दा नहीं है एक भारती जनता पार्टी का परिवार वाद उनको नहीं देखता था कॉंग्रेस के परिवार वाद के खिलाफ मोधी जी बोला करते थे अब जब परिवार वाद मोधी जी का बढ़ गया है उसकी बात कुछ कहना चाहेंगे करने मोधी सहाब सकती तुछ किना अब इसका स्कती कैवर फिद हम और वणुदं की सियास्ता है ये चौकीदार, ये रैफल, ये परिवार, ये चलता नहीं। ये चलता नहीं। ये चलता नहीं। ये चलता नहीं। क्या बरतास्त कर लेगा हिंदुस्तान। आज इसी पर जंता के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस। तो वीवर, सबसे पहले आज की चर्चा के आज की भैस के तीन बड़े मुद्दे क्या है। नहीं। प्लस का टागेट पूरा हो पाएगा ये बड़ा प्रस्टे है। राजेश गुपता, MLA, विधायक, प्रवक्ता आवांधी पार्टी के जोरदार तालियों से आपका अभिरंदन है। विवेक शिर्वास्तव जी लेफ्ट के जाने माने नेता है, उनका अभिरंदन है, आप तमाम लोगों का स्वागत है। संजे राणा, जाने माने राजनितिक विश्टेशक उनका अभिरंदन है, केके शर्मा, जाने माने राजनितिक विश्टेशक उनका अभिरंदन है, तो जोरदार तालिया होनी चाहिए, सब महमानों के लिए आईए शर्चा की शुरुवात करते हैं, और अमीग जमाई शु पास दिख रही है दिली आने एक बाद पता चला कि शेहनशाह जो है वो डर गए है जब से दिली में आम आदमी पार्टी का कॉंग्रेस का गटबंदन हुआ जब से पश्चिम में जिनको चवनी कहा जा रहा था जब से वो अठनी या सिक्का बन गए है न जाने क्या हो गए है हमारा ये कहना है कि आपने जैनजी को ले लिया आपने राजबर्ची को ले लिया आप सारी पार्टियों को तोड़ रहे हो अगर आप इस देश के सबसे टाकत वर नेता हो दुनिया की सबते शक्तिशाली पार्टी हो आपको ये सब करने की दरूरत क्या है हमारे बच्चे जानते हैं गावंग से हैं यह सब मैंसा मैं भी गाव का हुँ राम-्राम कहते हैं हम भी बरे हुए यह भरत की भाष्या ने करकार पकल कि नर्म fert हैного हैrä। जो हमारी आज़ादी का सब्सक्राइब आप कि राम राम बोल के बड़े हुए अचलिया आप राम राम बोल के बड़े हुए राहुल गांदी के राम राम बोल के बड़े नहीं हुए वो क्या कहते हैं शक्कत नौकरी शिक्षा जो सरकार का वादा है हम कहने आप धरम का एक्सपर्ट क्यों बनना चाहते हैं पांच वक्त का नमाजी और अपना काम भी अच्छे से करता हो तो क्या कहीएगा उसके लिए बहुत अच्छी बात है काम तो हो क्यों बोला जर्रलाइज करके क्यों बोल यहाँ पर इतने सारे युवा बैटे हैं यह भगवान राम का नाम भी लेते होंगे वाद्शुदेव क्रिश्ट का नाम भी लेते होंगे लेकिन अपना करम भी करते हैं अपना धरम भी करते हैं अमेश भाई तो क्या कहीए जाए तो हिंदू हो या मुसल्मान हो दलित हो य नहेंनदकश बाप बेटियां हैना जो मजदूर हैं गरीब हैं किसांन हैं आद को काम क्यूंने नमाज पड़ लेंगे क्या हम लोग पूजा करते विबढ़े नहीं हुए हैं तो फिर क्या बोलने कि अव долж recognition को राहूल गांदी को कि जैश्री राम बोल और भूके मरो कि हिंदुस्तान明 है हम लोग हिंदुस्तान की संस्कृति को मानने वाले हैं सनातन को मानने वाले भाही साथ में अप्मी बाशुरू की कि शेहन्शा है दिली में नहीं है दिली में टीपु सिल्टान stability نہیں ह् हमारे यहां कोई शेहन्शा नहीं है अख्लेश का नाम टीपुई है आज हम लोग जो चर्चा पे बैठे हैं लालु यादफ को क्या जुरत्थी कहने को ज़ा सोचिए जरा मानसिक्ता क्या है आप मोधी तो हिंदू भी नहीं है मंच पे राहूल गांदी बैठे हुए है नातन के प्रती नफरत है यह जो इंडी एलाइंस बैठा हुआ है यहां पर बगल मेरे आम आदनी पाटी के मेले भी हैं उनकी भी बात यहां दिला दू क्या अर्विन केजरिवाल ने बेट मेरी नानी ने कहा बेटा मुझे ऐसे राम मंदिर के दर्शन नहीं करने हैं जिसे बनाई है कि भाई मुसल्मानों का वोट छिटके नहीं हमारे में रहे लेकिन आज मैं आपको बता लेता हूं दो हजार चौविस माई में जब रेजल्ट आएंगे इनके जमीन गिकल जाएगी आपने कहा ना कि दिली क्यों आए हैं दिली इसलिए आया है क्यों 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 असी गया तो दिनिया आ रहे हैं जी जी और मुसल्मानों का मुसल्मानों का 35 प्रतिशत से ज्यादा वोट भारतिये जनता पाटिया नरेंद मोदी को मिलेगा क्योंकि सब को लेके हम देश आगे बढ़ रहे हैं अब बीजेपी ने गेर को शिफ्ट किया एक इसको तो मानना को डालेगा क्योंकि मुसल्मान को भी मजबूत सरकार चाहिए यानी और मुसल्मान कैनिडेट भी दे दिया केरल के अंदर अब बताईए यूपी में कितने कैंडिटेट देंगे मुसल्मान अभी पूरी लिस्ट नहीं हुई नहीं है और दूसरी पार्टियों को तोड़ा जा रहा है अच्छा मुसल्मानी सिर्व अलप संक्यक है इस देश के अंदर मैं जवाब दीजे मैं मैं साथ मुसल्मानों को किया जाता है मैं यूपी के दोरे पे था पूर्वियों तरदिरेश पूरा घूम करके आया हूँ इन लोगों ने सारे वोट पुलराइज करें हिं हिंदू मुसल्मान के अलावा वहां कि जंता कोई बात नहीं कर रही इन्होंने डिवाइड किया सोसाइटी को यह सबसे खतरना चीज़ है जहर बोया है और पोलराइज इतना किया है किसी मुसल्मान को टिकट उत्रपरदेश में नहीं देंगे विवेक बात करते हैं देश क बीवेक बई एक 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 अगर ये कौन डिवाइड करेव विवेवेच आप भी सुनिए और दर्शक उस तरफ है वो भी सुनें अगर आप राम को भगवान बताते हैं तो हमें स्विकार नहीं है यह बद्स करा जा रहा है वागर आप चैaking है तो हमें स्विकार नहीं है बार जैश्री राम बोलो और भूके मरो ये युनाइट हो रहा है ये डिवाइड हो रहा है राहूल गांधी ने बिलकुल सही कहा है जब लो कहते हैं और मैं जस्टिफाइ करूँगा कि जैश्री राम बोलो और भूके मरो मैं जस्टिफाइ करूँगा इसको क्योंकि जैश्री रा कहा रहा है हमारे घटकदल आमादी पाटी कह रही है है इक बात कर रही है है कि जैस्री नाम बोलो और भूके मरो नादी की बात के साथ हाथ की बात में बात मिला रही है अमिश भाई, जब मैं छोटा था ना, तो मैं सुना करता है था, ना हिंदू बनेगा, ना मुसल्मान बनेगा, इनसान की ओलाद है तो इनसान बनेगा जब थोड़ा और बड़ा हुआ तो टीवी के अंदर बड़े-बड़े स्टार्स, बड़े-बड़े स्टार्स जो आज भी कुछ हैं टीवी पे, वो सब इखटे होके गाते थे, और आते थे कि मिले सुर मेरा तुमारा, तो सुर बने हमारा, यही कहते हैं, आज मैं यह देख सब्सक्राओं की जो डिबेट शुरू हुई और यही चलती जाएगी, हिंदो, मुसलिम, हिंदो, मुसलिम, हिंदो, मुसलिम, देखे, अगर आप थोड़ा दूसरी तरफ का देखा दे ना, अर निशात साब कौनसी पार्टी में आज, राजबर जी कौनसी पार्टी में यह हजार पार जाना है, धो सब करने कौं करा आप किसी को महसूस करा थे上 है, यह बार-बार किसी दरभ की बात करता अब आपनी पार्टे की बात करी। एक बात और है दूसरी तरफ से स्टेटमेंट आएगी तो उसको तरीके नहीं दिखाए जाता अगो तोगडिया जी कहेंगे मेरी जान खत्रा ओटर में ब्रागेंगे मुदिरी से बचके नहीं दिखाएंगे शंकराचारे मना करेंगे कि राम मंदर का गलत टाइम पर हो रहा ह आप नहीं दिखाएंगे अब रहुल गांदी जी की जो बात है बहुत पहले वेदों में लिखाएंगे बहुत पहले ऐसे ही कहावते गाओं में कहते हैं कि भूके बज़ना बज़े को पाला ले पकड़ अपने कंठी माला तो इसका मतलब यह तो नहीं पापी हो गया या ब अब बहुत अच्छा मैं पूछना चाहता हूं मिख भैसे आपको अपने मुस्लिम होने पर गर्व है या नहीं तो मुझे क्यों नहीं होगा हिंदू होने पर होना तो यहीं तो सतर साल से देश में चलता है मुसल्मान होने पर गर्व करो अलब संख्यकों को देखो और मंदिर बनवाने में पांसो साल लग गया आज भी गयान वीट पे हमारी लडाई जारी है कोट में अगर बहु संख्यक मिजॉरिट अरोब हम पर लगाते हैं अगर इसका एक जजबा हम में होता तो क्या ज़रत ही ने आले की अगर ये इस्लामिक देश होता इस्लामिक देश लेने में ताइम लगता है आपकी पार देते हैं को अगायट कर देते हैं किसी के बीच मेरा भी है कि हर एक को अपने धर्म के पति शचेत रह रहा चाहिए लेकिन करम भी शाख करना चाहिए मेरा पॉइंट ये कि हिंदू धर्म बीजेपी की बबॉती तो है नहीं है बिल्कुल नहीं है नहीं है तो फिर आप उसको अपने अपने कस्टिडी में क्यों रखना चाहरा है रामलला का इन्विटेशन गया तो कहें कि यह बीजेपी का इवेंट हम नहीं जाएंगे रामलला लोग भगवान का नाम लेते हैं अपने घरों के अंदर लगबग सभी ले रहे हैं और और कौन को लोग अपना काम भी करते हैं साथ में आब मुलिये एक बात कहूंगा जी जी देखिये इन ऑजब फांसेंड हम धर्म के साथ राजनीती करते हैं अधर्म की राजनीती नहीं तो अगर देखें अगर कोई नेता जाता है बनने के लिए तो अपना घर परिवार त्याग करके अपने देश के लिए करता है और फिर ऐसे में से सवाल उठता है लालू प्रसाद यादव जी का की तुम्हारा घर कहा है तो फिर क्या हम देखना जाएंगे कि ऐसे लोग जिनके मन में यह चीज़ है कि परिवार परिवार तो नहीं है ना मतलब उन्होंने परिवार चोड़े का 140 करोर का परिवार ह हमें तो यह सिखा रहे हैं पुरा देश परिवार तो फिर से सवाल क्यों उठ रहा है यह चीज कि क्यों यह जमाई यह पोलिटिकल ब्लंडर हो गया है जैसा दोहजार उन्निस में हुआ था चौकितार चोर है इस बार आपने पूछ लिया मोदी का परिवार कौन सा है तो ल हिंदू जो है ना राशन के लाइनों में काटोरा लेकर नहीं ख़़गा होता है मुसल्मान मुसल्मान को नहीं मुसल्मान को नहीं मुचर आं कि 14 64 में कि हिंदू के ही सरकार है ना कि मुस्लमानों के कंट्रोल है एंटीना पे सरकार के तो 80 करण लोग के लाइक क्यों खणे हैं अच्छाए निए एक बाए अमिक भाई आप इंट्रस्टिंग बात बिरी बोला 2014 के बाद से हिंदू की सरकार है आपके मताबर याफिर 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 या पेरू लोहिया उनके सपने पे चलने वाली सरकार थी तो मेरा ये सवाल छोटा सा है अमीज भाई थोड़ा सा थोड़ा सा दे जी ती सिकंडे जी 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 बोलिए असी करोड हिंदू नासास क्यों है पूरे उत्रप्रदेश के गाउं में आप चल जाओ किसान गरीब हसलों को अपना रखाते हैं दूसी बात कानपुर में ब्रहमण माबेकी का बुल्डर जो चरादी आ गया उसकी हत्या हो गई गलत हुआ उत्तरप्रदेश में ब्रहमणों पे जो अट्रसिटीज हैं वह हिंदू नहीं है सवाल ये कि अगर आप ये कह रहे हैं आप ही कह रहे लेकिन अभी आपने बहुत बोली कि सविधान 2014 से पहले सविधान की बात होती थी एक बंगाल राज्य है वहापे एक संदेश खली है सोचिए वहाँ पर एक आरोपी है जिसने 50 से जादा महिलाओं के साथ इतना निर्मम वहवार किया है कि उसको मैं यहाँ पर बता भी नही उपर उस व्यक्ति के लिए 55 दिन तक उसको कोई नहीं पकड़ पाया इंडिया गड़बंदन की सरकारती टीमसी की सरकारती कोई नहीं पकड़ पाया 55 दिन तक लेकिन एक दिन में सुप्रीम कोड जरूर पहुँच गया शाहसन और आरोपी शाजा शेक है यह फिर बंगाल क की सरकार है बंगाल की सरकार को केजाने की दुरती पॉइंट सीधा ये है कि समविधान की धजिया कैसे ओड़ाये गए यह भी हम सबने देखा है जोग यह आजे आलोगा 30 सेकंड मैं बस यह कहना चाहता हूं कि बिलकुल समविधान के हिसाफ से 2004 की सरकार पहले की सरकारे चल सब्सक्राइब करते हैं देश के प्रधान मंत्री मोधी इस देश के प्रधान मंत्री हैं जिसमें तमाम धर्म सब्सक्राइब करते हैं तमाम संप्रधाय इनकी सोच गंदी है अब कोई मोधी ऐसे नहीं होता है ठीक है ना मोधी बनने के लिए जितनी तपस्या करनी पड़ती है वह परिवारवादी कभी नहीं कर सकते क्या खिलेश लॉंच हुए मुलायम के बेटा थे तह बन गए मुख् यहां मोधी करना मतलब थपस्या है तग है थपाना पड़ता है अपने आपको राजेश गुपता देखिए मैं फिर मैं फिर बाता हूँ विश्यांतर हो जाता है और फिर मैं एक्सपोर्ट की परिवार को टार्गेट करने की क्या विशक्ता थी मैं आप मतलब यह यह मैं प परिवार पूछा जाएगा कि आपको लगता है यह पॉलिटिकल ब्लंडर है अमीश भाई जिन मोधी जी की आप बात कर रहे हैं वह मोधी जी की राजनीती इस बात पर प्रिवार को आकर्मन ही करते रहते हैं शत्तर साल शत्तर साल शत्तर साल नहरू से लेके आस तक परिवार को याकमन करते आ रहे हैं तरहां देख लेना जितने मर्धी निउस पर चला था आप भी तो यही करते थे एक मुझे निया परिवार को नहीं करते दे आप परिवार को नहीं करते दे आप परिवार को नहीं कर पर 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 बात को आपके तुनिए मेरी बात को अब यह कहते परिवार बात इन्होंने भी नई दिली से टिकेट दिये बासुरी जी को किसलिए दिये सर सुष्मा सभराब जी की बिटिया इसलिए ना और तो कोई रीजन नहीं है नौईडा में राजने सिंग जी के बेटे करें सबसे जादा वोट से जीते हैं अब रहुल का अब राहुल गांडी जी चीआठी परिवारवाद के प्रडक्ट ने वरून गांदी जी क्या उनकी उनकी की लड़वारे तो आप किया रीजन है आपके पास में असंद्र अजराजिय को उनके मंक्ष्पन रही थी क्या तो उनके फोटो कैसे खिच रहे थे तो उनके फोटो कैसे खिच रहे थे क्योंकि पुझार मंतरी मोदी को मैंने 2001 से कवर करा है इसलिए मैं बोल रहा हूँ प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जब बतार प्रचारक RSS के रहे जनल सेकेटरी BJP के रहे पिर गुजराद गए प्रधान मंतरी मोदी तब एक कमरे के घर में ही रहते थे इसमें कोई दोराएं नहीं है और जहां तक आपने बात करी वो गरीब थे की नहीं थे जो सारजनिक सब को पता है प्रधान मंत्री मोदी की माता जी आसपास के घरों में जाकर काम करा करती थी शायद ये बात मेरे को या बतानी जरूरी नहीं थी लेकिन क्योंकि इसले बताईए आपने आपको किसने बताएदा क्योंकि ये सारजनिक है ये बात तो क्या आपको क्या लगता है मैं आपसे फिर कह रहा हूँ जो डिबेट होनी चाहिए देश का एक जनरल इलेक्शन आने वाला है जनरल इलेक्शन बात पोना क्या में एक बनाना चाहिए लेकिन मेरा एक बात कहना है कि देश का चुनाव किस बात पर होना चाहिए, क्या वश्य होने चाहिए, सिक्षा पे, रोजगार पे, किसान को अगा मिलेगा, महीला खुरक्षा पे, आपने शैदा शेक की बात करी, फंसी दे दो, लेकिन ब्लच बूशन सिंगे लिए तो कुछ मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, आप लोगों के पास देश का चुनाव क्या इस बात पे नहीं होना चाहिए, कि करफशन के खिलाफ एक अभ्यान चले, देश का चुनाव क्या इस बात पे नहीं होना चाहिए, कि शराब घुटाले के आरोपित को आठ बार से एडी बु तो दूसरा ने यह सवाल यह सवाल पूचे मेरी प्रशन आगे के लिए यह तो आप मौया करने कहते हैं करके आए अभी नहीं करके आएंगे सुनिया मेरी बात को जाएंगे फिर दोजार चॉबिस आ रहा है जब यह चुनाव होगा आएंडिया यह घब राए हुए है करप्शन की बात करते हैं अजीत पौवार को गाली देते थे आज इनके साथ है एक के बाद एक एक बाद एक बाद एक और उसमें आप जोइन कर लीजे पीड़ेपी आपके सारे के आपने वोग ने भी आलोग भाई वैसे कमाल की वाशिंग मशीन लगाई है मतलब ऐसी washing machine है फटाक से डालो हआद्मी सूख से निकल रहा है बिलकुल है पड़ी कबाल की washing machine लगाई है लेकिब दॉदू संख्राइए नवीन पतनाईक से भी हमारा में उडिसा में घड़बन्दन final हो गया है अब बोलिए कि उनको उनको भी हम लोगों तो ये देश है मारा में मेरे युबा मित्र ब्रेक के उस पार पूछेंगे कुछ बहतरीन सवाल लेकिन आपको करना होगा थोड़ा इंतजार मैं इंतजार के बाद वापस लौट रहा हूँ ये देश है मारा का बेहजाब देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरो समंध का रिक् लेकिन इस गौर में कुछ गंभीर सवाल पूछे जाएंगे संजेज राणा जी अभी कई सारे ओपिनियन पोल आएं और उन ओपिनियन पोल्स के अंदर एक बीजेपी के लिए बहुत बड़ी खत्रे की घंटी ये है कि बीजेपी अपने बूते 370 पार नहीं कर रही है एं परसेंट वह पास से दस परतिशत इदर से उधर हो जाकता अगर 335 बोले दस परसेंट जोड़ जोड़ दी तक रीबन 230 के पास पहुंच रहा लेकिन मुझे एक मिनट दीजेगा कि बहुत बड़े बड़े वक्तां आपर खड़े हैं इन्होंने बोला कि शहंचा इनको पता कि अधर परतिश्थ कर देखरन के राम के राम का नाम लेकर परतिश्था हुई थी एक मंदर का धंदा व्यांता यानि बिश्नेस बाता सिर्फ उनके जो वस्तर वेच करके या जंडा लगा करके या आपके लिए ये भाइसा हमारे मित्र बोड़ी चल देगे एक सुन लिए हमारे आम आदी पार्टी की चर्चा कर रहे थे स्कूल एस्पताल एक भी दिल्ली में स्कूल ने बना एक भी एस्पताल नहीं बना अभी के मुखमंत्री कली अमीची 10 सकंड में कली बोलना है 22,000 नौकरी देली पंजाब में भाइसाब अक्टूबर नौमबर में 2022 में वहां पर विर्जगारी दर आट दिसम्नों दो था अराज 9 के पार हो चुका पंजाब में अब किसकी बात कर रहे हो अरे आकड़े रखके अब देखो मैं दो बार का एक विधायक हूँ बड़ा अच्छा काम करा इनोंने यहीं चालेंज कर रहा हूं आपको वजीरपूर का विधायकू टीवी बोल्रों सबसे बड़ी डिबेट है सबसे बड़ा इंकर आपके सामने कड़ा हूगा है गलत तो नहीं कह रहा है मेरे स अब देखोंगा इसके पास आटोंगा नहीं होगे इस्तिफा देता हूँ आपके सामने सबके सामने चैलेंज बहुत बड़ा चैलेंज अब बहुत अच्छी बात बोली देश का सबसे बड़ा शोवर आप सबसे बड़ा इंकर है इनसे पूछे कि नाम बताते हैं जो सब्सक्राइब करेंगे तो आप नहीं किया है देखिए ऐसा है कि लोग यह कहते है कि यह आप किसी पर वार करेंगे तो पर्तिवार तो होगा ही होगा तो आपनी यह गलती किया है और नहीं परिवार बाट कि यह क्योशी परिवार बाट को रोका जाता है यह जय कर सकता है किरें कांग्रेस में वी राजीव गांधी का बेटा कभी नहींस पर्धानमंत्री नहीं कर सकता है क्या आप मानेंगे या नहीं मानेंगे कि इस देश के इंफरस्ट्रक्चर में अधुत पूर विकास हुआ है जिसका कोई हिसाब नहीं है पहली बार बजट में 12 लाग करोड रुपय इंफरस्ट्रक्चर के लिए कितना पैसा कर्ज लिए एक मिनिट नहीं है इस घड़ ग़िए बदा हु कितना है डेट टू जी इपी रिश्यो के इसाफ से हम सिर्फ 82 परेंड फर्लाव जो सो है। तो अपनी बात को रखें आप नमस्कार आप सभी को मैं बिल्कुल मानूंगी मोदी जी ने विकास किया है अभी भी चले जाए ग्रामीन इलाकों में काफी विकास हुआ है वहाँ पे पहले के मुताबिक किसी भी आप ग्रामीन एरिया में चले जाए जितनी ऑपुचुन्टी सब्सक्राइब काफी अच्छा हुआ है जो ग्लोबल स्ट्रॉंग स्टाइंड हमारा बन रहा है और कोई कुछ करना चाहता है आप कुछ करना चाहती बोली-बोली जनता का जवाब सुनके लोगो मिर्शी लग जाएगी वहीं कि आपको पता है कि मोदी जी के टाइम पर एक भी एमस नहीं बना था ना इंद्रा गांधी के टाइम पर अटल विहारी वाजपाई जी के टाइम पर पांच एमस बने थे और मनमोहन सिंग की सरकार में सिर्फ एक एमस बना है जी जी अब बताईए लगना है आप मोदी जी का परिवार पूछे थे अभी मै अगर अब का मन है तो कर लो देखें जो कोई भी करना चाहे तो कर लो एक लाइन पूस्ता हूं प्रधान मंतरी मोदी जी ने सन्यास ले लिया था क्या आप उनको अपने परिवार में अपने अभी वावा का अपने पिता अपने चाचा के रूप में देखते हैं या नहीं अब चाहिते हैं यह जो सबसे बड़ी आबादी है जो बेरजगार रहे वो प्राइमिसर का परिवार है क्या इस देश में जातिका जन्दगन्दा के चाहने वाले लोग डुलित पिछड़ा गरीप प्राइमिसर का परिवार है एक सिकने बात बोली कि समाजवाद और इंडिस्ट्रीस की बात करी बताईए जया बच्चन को से समाजवाद से आती जिना बता दीजिए जया बच्चन को आपने राज समाते लिए अरे सुनीजिए अरे धार रखिये किसान की बात कर रहें किसान की बात कर yüzden बच प्र बचाहर यह बताई परिवार के बात कर रहें भाई कि 12 considering और बताती 96 पर 높ल्राइव के बात मों बताते से अच्च श्री बाता है वह विर बताई हुआ हैं मैंत ज्याद हैं और कितने हैं लोग 15 क स्थिक क! करेंगे यह यादव फैमिली के कितने परिवार वाले हैं बताई ना समस्य बताओं ना तीस है गातिस है दर्द बताओं क्या है हजारों साल से एक जाती का भारत के नियाले से लेकर सत्ता पे बीरोकेसी पे कब जा रहा जब से दलीता ने लगे जब से पिजड़ा होने लगे मैं अब एक मलीकारजुन खड़के कांग्रेस के सरवोच निता है अध्यक्ष है उन्होंने एक बयान दिया है वो बयान में वीवर्ज आपको सुनाना चाहता हूं वो बीते कुछ दिनों का सबसे बड़ा बयान है क्या बोला है आप खुद सुनिए और विवर्ज आप निर्ने लीजिए अब क्या है उड़ते ही अब टीवी हैसा अन करो मोधी आ गए मोधी की फोटो आ गई तो उस घर को दरिद्री लग गई पॉइंट यह है कि मोधी की फोटो अगर आ जाती है तो वो घर दरिद्र हो जाता है मतलब दरिद्र का अगर मैं अर्थ आपको समझाओं गरीब गुर्बत हो जाती है उस घर जिस घर में नरे नमोदी के तस्वीर आ गई पहले तो जिस घर में गुर्बत है वहां टीवी भी है मतलब खडगे साब क्या बात बोल रहे हैं लेकिन डॉक्टर अजय लोग क्या आपको लगता है कि यह पॉलिटिकल बात जो खडगे साब कह रहे हैं यह पॉलिटिकल बात है यह पॉलिटिकल बात है नहीं पॉलिटिकल बात है मैं बिल्कुल अगरी करता हूं खडगे साब तो बिल्कुल ठीक बोला भाई अपने बार में बोल रहे हैं तभी तो इतना एक्सपीरियंस है जब से कॉंग्रसी मोधी का फोटो देखना शुरू किये दो हो जातों से देखिए दरीजिता कैसे आती चली गई कॉंग्रस पार्टी में कहां से कहां गे राधीव गांदी के सा इसी खड़गे सहाब ने कहा था जियाद रखो मोधी का राज आ जाएगा तो समझ लेना सनातन का राज आ जाएगा यही खड़गे थे इनके बोल मान हैं इनके किस तेक्स में वह अलग कंटेक्स में कंटेक्स है क्या मतलब सनातन का राज लिए रख इस नेखिए नफरत नफरत यह नहों आप इनके साथ है अलग नहीं हो सकते हैं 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 अब इनके साथ हैं अब आप राहूल गांदी के साथ हैं किसी पार्टी में विले तो नहीं करा राहूल के साथ की बात में पूचो पहले ये पूचो के मोधी के खिलाफ जरूर है मोधी के खिलाफ है राहूल के साथ रही है कि आप भरे स्टूडियो में लोगों के सामने राहूल गादी के साथ है वो मान भी नहीं सकते है जो ये भगवान राम को कहने का टागेट करने की बात है ये तो जाती पर लाने की बात है वैसे कहते हैं कि हम सब एक चाहते हैं हिंदू-मुसल्मान में एक ता रहे लेकिन जाती वाद रहे मतलब जाती वाद दूसरी तरफ नहीं जाती वाद एक की तरफ रहे पॉइंट में कई बार को चुपा हूँ और मैंने इसकी उपर एक लेक भी लिका था कि 20 हमारा और 80 में चाहते हैं बटवारा विपक्ष की ये जो रंडीती है ये 2024 में सिरे नहीं चड़ेगी कोकि हम मेंने 2014 का चुनाब भी देखा 2019 का भी चुनाब देखा कास्ट क्रीड और क्लास को छोड़ कर पब्लिक ने नरेंदमोदी के लिए वोट डाला था 2024 के ओपिनियन पॉल यही सजेस्ट कर रहे है विपक्ष की जो रंडीती है कि 20 परसेंट यानि अब संख्यक वोट तो हमें मिल जाए और 80 परसेंट में ब्रामर ठाकूर वैश्या सैनी बनिया इन सब में हम डिवाइट कर दे तो खेल हो जाएगा ये खेल नहीं होने वाला है ये कार्ट की हंडीती बिहार में एक बार चड़नीती चड़ गए उसके बाद नहीं चड़ने वाली है विजदेश के अंदर मैं ये गैरेंटी से बात कह रहा हूँ पॉलिटिकल रीडिंग को सकर्थे हुए और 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 इसका नुक्सार होगा आप लोगो इसका नुक्सार हो फायदा करके तेखाए एज थे वाधा हूए लागिए आजमाट में पद्लाव आया है आप 14 मर्जी रोकेंगे समाद में बदलाव आया है 19 फॉर्टिक सब्सक्राइब पार्टी और संग परिवार जिस ववस्था को इस देश में लाना चाहते हैं उसमें ब्रह्मन निकल सुप्रीमेसी होगी यह फैक्ट है यह जिस तरीके की रचनल चाहते हैं उसके अंदर दलितों और OBC का स्थान नहीं होगा इसके खिलाफ हमारी लड़ाई है यह कासेंस के खिलाफ है मंदिरों को इस देश के मंदिरों में जो चंडा जाता था सब्सके मंदिरों का कंट्रों कांट्रों को वे नहीं नहीं से दूंगा भाज साब एक ताप हैं नी कई तो उसी केरा से दो रहा हो गार अरे हो गया थोटी जी बास समझ में नहीं आथी हो गया पंडितों को जो गाली जलोच करना था अब बढ़िया मेरा वादा था कि आपको संजे सिंग की में बाइट सुना देता हूं थोड़ी बड़ी है लेकिन सुनियेगा जरूर तबियत से चंद परिवारों का देश की राजनीती पर कब जा है चले जाएए काश्मीर, सेख अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला, एक ही परिवार की पार्टी, चले जाएए उत्तर प्रदेश, मुलाइम सिंग यादो, आखलेस यादो, राम गोपाल बितवा राहुल, बितिया प्रियंका, दामाद बाडरा, एक ही परिवार की पार्टी, पार्टी कहां बताओ? पार्लेमेंट में बोले में और पॉलिटिकल स्वीट में फरक होता, आप इद बात को समझ दीगे, पार्लेमेंट में सरफ प्रदान मंतरी जी कह सकते हैं, चपन करोड की विद्वा, पार्लेमेंट में ऐसी स्पीच इस नहीं होती, क्योंकि अगर आप चुरावी स्पीच द आपको गाउंदे हाथ में जाके देखना पड़ेगा, जिस जो आपको आपको अगोशित अमर्दंजी हैं, बिलकुल है, तो सब कुछ मुझे क्या लगता, आपको भी लगता, आपको पता हैं आप भी नहीं बोल पा रही, तो आगर आप खुलके बोलेंगे, तो आप भी न बोल पारे चलिए, अब अब देखे, मुझे हाथ डाला है, तो मैं जवाब जरूर दूगा, और जवाब देना चाहिए, बहुत अच्छी बात बोली, देश में अगोशित अमर्दंजी है, और अगोशित अमर्दंजी की वज़ा से, आम आदमी पार्टी ने कॉंग्रेस के टाइम लगी थी, सन 1975 में, कॉंग्रेस का शासन था, इंद्रा गांदी की सरकार्तिया, घोशित अमर्दंजी थी, विपक्ष के तमाम बड़े नेताओं को, अटल बहारी वाचपाई को, लाल किशा डवानी को, समाजबादी नेताओं को, चिंते को, मुलायम सिंग अदव को लालू परसादादव की ने अपनी बेटी का नाम, मीसा मीसा कानून के तहत रखा, सब को अंदर डाल दिया था, और इस देश में, सविधान में, बदलाफ कर दिया गया था, वो अमर्दंजी थी, उस अमर्दंजी में भी बीजेपी ने, कॉंग्रेस के साथ अलाइस नहीं किया था, समाजबादी ने कॉंग्रेस के साथ नहीं अलाइस किया था, लेकिन आज जो ये सो कॉल्ड अघोशित अमर्दंजी कहते है, आज आम आदनी पार्टी इतनी मजबूर हो गई, कि ने कॉंग्रेस के साथ अलाइस करना पड़ गया, ये सोच के देखेंगा, और इस देश के अनंत काल तक रहेगा, आप सब को मेरी नमस्कार, और आपने इस कारेकरम को देखा, जाहिन